देखो डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या है, फीडर्स में और डिस्ट्रीब्यूटर्स में फर्क क्या है? फीडर्स जो होते हैं वो एक डेफिनेट अमाउंट ऑफ पावर इधर से उधर तक ले जाते हैं। ये फीडर है, इसमें आपने यहां पर सप्लाई दी और यहां पर आपने लोड लगा दिया या व्हाटएवर जो भी, उसने पूरी पूरी पावर यहां से लेकर वहां तक फीड कर दी। इसमें किसी भी पॉइंट पर इसमें से करंट टैप नहीं करी गई है। तो जितनी करंट यहां थी, यहां से जितनी करंट दी गई थी, अगर 100 एम्पियर्स यहां थी तो यहां पर कितनी डिलीवर हो रही है? फुल 100 एम्पियर्स पूरी। वोल्टेज यहां पर मान लीजिए था से 11 केवी, बीच में अगर बड़ा लंबा चौड़ा डिस्टेंस है तो 1 केवी का अगर ड्रॉप भी हो गया तो भी यहां पर आपको मिल जाएगा 10 केवी, तो वोल्टेज कम हो जाएगा, लेकिन करंट पूरी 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 करंट पहुंचेगी। करंट मींस केवीए, केवीए या एमवीए पूरा का पूरा पहुंचने वाला है। This is basically a feeder. KVA और एमवीए रिमेन्स द सेम, मतलब सेम क्या मतलब उसके अंदर थोड़ा बहुत लॉस हो जाएगा वोल्टेज की वजह से, नहीं तो current remains the same. KVA और MVA is basically a measure of current, ये वाली चीज समझ में आ जानी चाहिए, ठीक है। That is not a measure of voltage and current, it's basically measure of current only. ये फीडर है। डिस्ट्रीब्यूटर क्या होता है? डिस्ट्रीब्यूटर इज लाइक दिस, मतलब आपने यहां से जो भी सप्लाई आ रही थी ये था, एक लोड यहां लगाया हुआ है, एक लोड यहां लगा हुआ है, यहां लोड, इतने सारे लोड लगाए हुए हैं, ये इतने सारे लोड आपने लगा रखे। अब क्या हो रहा है इसके अंदर आपका क्राइटेरिया क्या है? दिस बेसिकली डिस्ट्रीब्यूटर। इसमें यहां पर जो आपने पावर दी थी, दिस पावर वाज से वोल्टेज था 440 वोल्ट्स मान लीजिए, 440 वोल्ट। ये जो लोड था, ये लोड, इस लोड ने लिया 5 एम्पियर, 5 एम्पियर्स, इस लोड ने लिया 10 एम्पियर्स, इस लोड ने लिया 7 एम्पियर्स, इस लोड ने लिया 8 एम्पियर्स, इस लोड ने लिया 10 एम्पियर्स। इसने लिया 10 एम्पियर्स। 10 एम्पियर्स कहां से आ रहा है? यहां से। इधर 10 गया, इधर 8 गया, यहां पर कितना है? यहां पर, यहां पर इसका मतलब क्या है, यहाँ से आपने 440 वोल्ट्स और 40 एम्पियर्स की सप्लाई आपने दी है, और आपका क्राइटेरिया क्या है, 440 वोल्ट्स आपने दिया है, पूरा 440 वोल्ट 440 यहाँ पर भी आ रहा है, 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 यहाँ पर भी आ रहा है। वोल्टेज हर एक घर के अंदर या हर एक लोड के अंदर या हर एक फैक्ट्री के अंदर जो भी आपने लोड लगा रखा है, हर लोड में जो वोल्टेज है, voltage must remain the same, but currents will vary. कोई अपनी करंट लेगा, कोई कम करंट लेगा, कोई ज्यादा लेगा, करंट्स कम ज्यादा हो जाएँगी। जितनी टोटल करंट होगी सारे लोड की कुल मिलाकर के, उतनी load current will be provided by the supply, यहाँ से निकलेगी। तो this is basically distributor. इस डिस्ट्रीब्यूटर को डिनोट करने का तरीका क्या है, ये है, यहाँ से आपने पावर फीड करी हुई है एट 440 वोल्ट्स एंड 40 एम्पियर्स, और लोड लगा रखा है आपने ये कितने, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, 5 10 7 8 10 एम्पियर्स, इतने सारे। अब 440 वोल्ट्स आपने यहाँ दिया था। आप क्या चाहते हैं कि ये जो पाँच अलग-अलग लोड लगा रखे हैं, इन पाँचों लोड्स पर हर एक जगह वोल्टेज बराबर पहुँचना चाहिए। मैं इसकी वैल्यू थोड़ी सी वैसी कर देता हूँ जिससे समझ में आसानी से आ जाए। Let this be 400 volts, 400 volt. अब this is 10, this is 18, this is 25 amperes, 30, नहीं दिस 35 एंड this 40 amperes, इतने इतने जा रहा है। ये जो तार आपने लगा रखा है बेसिकली, यहाँ, यहाँ पे देखिए, ये तो तार था, यहाँ, यहाँ से लेके यहाँ तक का तार और यहाँ से लेके यहाँ तक का तार। इस तार में अगर 40 एम्पियर जा रही है, यहाँ पर कितनी करंट जा रही है, 40 एम्पियर्स, क्लियर है। यहाँ पर कितनी है, 35, ठीक है, जो जितनी आए वो इतनी आए। और ये जो भी तार आपने लगा रखा है, इस तार की अपनी रेजिस्टेंस भी है, कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगी, वो resistance multiplied by this current will produce a voltage drop. अगर दोनों की इकट्ठी मॉडलिंग इकट्ठे कर दी जाए, ये इकट्ठी मॉडलिंग ऐसे कर दी कि जैसे यहाँ इसमें दोनों तारों की रेजिस्टेंस, रिटर्न पाथ और फेज पाथ, दोनों दोनों चीजें आपने इसके अंदर माननी है। अब इसमें क्या हो रहा है कि इसमें टोटल जितना ड्रॉप हुआ, ड्रॉप वोल्टेज ड्रॉप, वो वोल्टेज ड्रॉप है। इसकी रेजिस्टेंस मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक की रेजिस्टेंस वाज से 0.1 ओम्स, ये डिस्टेंस जो था ये था 10 मीटर का, जितना भी डिस्टेंस था इसकी रेजिस्टेंस थी 0.1 ओम्स, यहाँ से यहाँ तक की रेजिस्टेंस थी 0.2 ओम्स, यहाँ से यहाँ तक की 0.1, यहाँ से यहाँ तक की 0.1, यहाँ से यहाँ तक की 0.2, इतने इतने ओम्स की रेजिस्टेंस थी। अगर ये 0.2 ओम्स की रेजिस्टेंस है और 10 एम्पियर इसके अंदर जा रहा है, तो यहाँ से यहाँ तक में ड्रॉप कितना होगा, 2 वोल्ट। तो 2 वोल्ट का ड्रॉप यहाँ पर, यहाँ पर कितना होगा, 1.8, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर इतने इतने वोल्ट्स का ड्रॉप इस सेक्शन के अंदर होता जा रहा है। नतीजा क्या है, 400 वोल्ट जब आपने यहाँ दिए थे तो इस 40 एम्पियर करंट की वजह से यहाँ पर 4 वोल्ट का ड्रॉप हो गया। 4 वोल्ट का अगर ड्रॉप हो गया तो यहाँ पर आपको वोल्टेज कितना मिलेगा इस पॉइंट पर, 396 वोल्ट्स, इतना आपको मिल रहा है इस पॉइंट पर। तो इस पॉइंट पर एक्चुअली कितना मिलना चाहिए था, 400 वोल्ट, और मिल कितना रहा है, 396। इस पॉइंट पर कितना मिलेगा, 389 वोल्ट्स। जितना वोल्टेज यहाँ पर था 396, इसमें से इतना 7 वोल्ट का ड्रॉप और ज्यादा हो गया तो बचा हुआ खाली 389 वोल्ट्स आपको यहाँ पर मिल रहा है। यहाँ पर कितना मिलेगा, इसमें 389 में से 2.5 कर दिए, कितना, 386.5 वोल्ट्स ये यहाँ पर मिल रहा है। यहाँ पर कितना मिल रहा है, three, three eighty four point three eight, नहीं नहीं थ्री कैसे, eight nine ten eleven twelve thirteen, हाँ, seven fifteen one carry four five six three, three eighty four point seven volt ये यहाँ पर आया। और यहाँ पर फाइनली यहाँ पर कितना मिला आपको, three eighty two point seven volts. तो ये प्रॉब्लम है डिस्ट्रीब्यूटर्स के अंदर। डिस्ट्रीब्यूटर्स में प्रॉब्लम क्या है कि जितना आपने यहाँ पर वोल्टेज दिया था पूरा वोल्टेज आपको हर घर में बराबर मिलना चाहिए था, वोल्टेज, वोल्टेज बराबर नहीं मिल रहा है, क्योंकि तार की जो रेजिस्टेंस है, जो कनेक्टिंग वायर्स हैं उनकी रेजिस्टेंस की वजह से वोल्टेज ड्रॉप होता जा रहा है। और नतीजा क्या है, आपको जितना वोल्टेज मिल रहा है that voltage reduce, voltage कम होता जा रहा है। और ये जो ड्रॉप होगा, this drop is dependent upon this current as well as on this resistance. और रेजिस्टेंस क्या है, पूरा एक ही तार है, तो तार की रेजिस्टेंस आपको ऐसे दे रखी होगी से 0.001 ओम्स पर मीटर लेंथ। एक मीटर लेंथ की जो रेजिस्टेंस है वो 0.001 ओम्स है। अगर ये 10 मीटर का है तो इसकी रेजिस्टेंस कितनी हो जाएगी यहाँ से यहाँ तक की, 10 मीटर का, यहाँ से यहाँ तक का 10 मीटर है, कितनी हो जाएगी रेजिस्टेंस, 0.01 ओम्स, ठीक है। चलो कहते हैं कि ये 100 मीटर है, 100 मीटर लेंथ है, इसका मतलब इसकी रेजिस्टेंस 0.1 ओम्स हो गई, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक अब लेंथ बताओ, लेंथ कितनी हो जाएगी इसकी, 200 मीटर, करेक्ट, 200 मीटर की ये लेंथ है और 0.001 ओम्स पर मीटर लेंथ, एक मीटर की रेजिस्टेंस 0.001 है, 200 मीटर लेंथ है, इसका मतलब इसकी रेजिस्टेंस 0.2 ओम। तो ये इन दो तीन चीजों पर डिपेंड करेगा कि आपको वोल्टेज यहाँ पर कितना मिलने वाला है। आप एक्चुअली चाहते क्या हैं, यहाँ पर आप वोल्टेज कितना चाहते हैं, यहाँ पर हर जगह पर आप चाहते हैं 400 वोल्ट ही चाहते हैं, लेकिन हो क्या रहा है कि क्योंकि इसकी कुछ डिस्टेंस भी है और जो तार आपने लगा रखा है इस तार की अपनी कुछ रेजिस्टेंस भी है, इसकी वजह से जो आपको वोल्टेज और करंट इसके अंदर जब फ्लो करेगा तो इसके अंदर वोल्टेज ड्रॉप होगा, V is equal to I R। उस ड्रॉप की वजह से जितना आपको वोल्टेज मिलेगा that voltage will be reduced. ठीक, यही अलग-अलग तरह के कैलकुलेशंस हैं। अब इसमें पहले ये देखिए कि डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम कितने तरह के होते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन और सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में हम शुरुआत में पढ़ चुके हैं, लेकिन इसके वोल्टेजेस क्या-क्या होते हैं। प्राइमरी के 11, 6.6, 3.3 इस रेंज के होते हैं वोल्टेजेस के प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन। सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन के 400 वोल्ट, 400 वोल्ट, तो 400 volts between phases, phase voltage मतलब, अ, लाइन वोल्टेज और, अ, 230 वोल्ट्स फेज वोल्टेज। ये सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन क्या हो गया। अब देखिए क्लासिफिकेशन ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स, कितने तरह के डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स होते हैं। ये जो आपको दिखाया ये एक पर्टिकुलर तरह का है which is known as radial, radial system. और तरह के भी होते हैं, अलग-अलग तरह के कैटेगराइजेशंस होते हैं according to current. Classification of distribution systems according to current, दो तरह के, AC distribution, DC distribution. According to current is AC and DC. According to character of service, according to character of service, इसमें होते हैं चार पांच तरह के। General light and power, general light and power, industrial power, railway, street lighting, railway street lighting. Next is according to type of construction, overhead and underground. According to number of wires, 2 wire, 3 wire, 4 wire. और last is according to scheme of connection, and this is important. इसमें तीन तरह के होते हैं। Number 1 is radial, according to scheme of connection, connection scheme, connection scheme, connection scheme में तीन तरह के हैं, रेडियल, रिंग मेन और इंटरकनेक्टेड। रेडियल और रिंग मेन में फर्क क्या है, देखिए ये है रेडियल, ये किस तरह का है मैं यहां दिखाता हूं। रेडियल, इसमें एक है इस तरह का V one. DC distributor fed at one end, एक एंड से फीड किया जा रहा है।
ये कितने पॉइंट से फीड किया जा रहा है? बोथ एंड्स। तो फेड एट बोथ एंड्स, तो ये हो गया फेड एट वन एंड, ये हो गया फेड एट बोथ एंड्स। तो बोथ एंड्स में भी दो तरह की चीजें हो सकती हैं, we one we one, दूसरा क्या है V one V two. Fed at both ends at same voltage and fed at both ends with different voltages, ये वाली चीज होगी। इस तरह की अलग अलग चीजें होती हैं। तो इस तरह के कई तरह तरह की चीजें हो जाती हैं। और इसके अलावा लोड, लोड किस तरह का होता है? लोड होता है ये तो इस पॉइंट पर यहां से 100 मीटर दूर एक लोड लगा हुआ है 5 एम्पियर का। ऐसा भी हो सकता था कि इसमें ये मान लीजिए लेंथ है इसकी यहां से लेकर के यहां तक की इसकी है से 1 किलोमीटर, 1000 मीटर, 1000 मीटर की है, और इसमें पूरे में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड है। ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड है, this is UDL, uniformly distributed load, and that is 1 ampere per metre. 1 ampere per metre का मतलब ये नहीं है, ये ध्यान से सुनिएगा, 1 एम्पियर पर मीटर का मतलब ये नहीं है कि 1 मीटर के बाद 1 एम्पियर ली गई, ऐसा नहीं है भाई। इसको 1 ampere per metre is also the same as 10 amperes पर 10 मीटर, 100 एम्पियर्स पर 100 मीटर, सब चीजें सेम है। तो 100 एम्पियर्स पर 100 मीटर का मतलब ये नहीं है कि 100 मीटर के बाद में 100 एम्पियर जा रहा है, फिर उसके 100 मीटर के बाद में 100 एम्पियर जा रहा है, ऐसा नहीं है। अगर उसको काट के टुकड़े कर देंगे, छोटे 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 कर देंगे, तो 10 मीटर का टुकड़ा कर देंगे तो 10 मीटर के अंदर आपको 10 एम्पियर का लोड लगा हुआ है। अगर उसके और टुकड़े कर देंगे छोटे तो 1 मीटर के अंदर 1 एम्पियर का लोड लगा हुआ है। अगर और, और टुकड़े कर दीजिए तो 1 सेंटीमीटर के अंदर कितना लोड जा रहा है, वन सेंटीमीटर के अंदर zero point zero one, point zero one ampere पर, ठीक है। तो that is uniformly distributed. ऐसा नहीं है कि इतने डिस्टेंस के बाद में उतना लोड दिया जा रहा है, that is uniformly distributed. तो this is basically UDL. UDL में और कॉन्सेंट्रेटेड लोड में इसमें डिफरेंस क्या कैसे दिखाते हैं कि यूडीएल दिखाने के लिए दिखाएंगे ऐसा, मैं एक ही में दोनों दिखाता हूं, और कॉन्सेंट्रेटेड दिखाने के लिए दिखाएंगे हम ऐसा। कॉन्सेंट्रेटेड वाले जो एरो होते हैं उसके मुकाबले यूडीएल वाले छोटे होते हैं, इनके आधे लेंथ के होते हैं और बराबर बराबर बटे होते हैं, ठीक। रिंग मेन क्या होता है? ये तो हो गया रेडियल वाले। रिंग मेन क्या हो गया? ये आपने दिया, ये इसके मुकाबले इसमें ज्यादा फायदा है कि इसमें ज्यादा, ज्यादा फायदा है? नीचे वाले में, नंबर 2 में ज्यादा फायदा है। क्यों? क्योंकि किसी वजह से अगर ये वाला फेल भी कर गया तो ये पावर यहां से पहुंच जाएगी, ठीक। या इसमें ये वाली चीज भी है कि इसमें किसी वजह से यहां पर अगर फॉल्ट हो गया तो पावर जो है यहाँ तक यहाँ से भेज सकता है, इधर भेज सकता है, उसी तरह से रिंग मेन है। इसमें अगर पावर यहाँ तक पहुंचनी है और यहाँ पर अगर फॉल्ट हो गया तो पावर यहाँ से पहुँच जाएगी। रिंग मेन का ये फायदा है, ठीक है। रिंग मेन को नॉर्मली एक पॉइंट से दूसरी पॉइंट से मतलब किस किस तरह से फीड करते हैं वो वाली चीजें भी देख लेते हैं, ठीक है। इंटरकनेक्टेड मतलब क्या है, दो अलग अलग पावर स्टेशन है उनको आपने जोड़ रखा है, इंटरकनेक्टेड सिस्टम, तो वो इंटरकनेक्टेड हो गया। अब देखिए टाइप ऑफ डिस्ट्रीब्यूटर्स, वो देखिए टाइप ऑफ डिस्ट्रीब्यूटर्स कौन कौन से हो गए। Distributors fed at one end, distributors fed at both ends, और distributor fed at centre. Centre का मतलब बेसिकली रिंग मेन हो गया। सेंटर का मतलब इसको ये भी कह सकते हैं फेड एट बोथ एंड्स, और तीसरा है फेड एट सेंटर। सेंटर से आपने फीड कर रखा है, यहाँ पावर भेज रहा है, यहाँ पावर भेज रहा है। वोल्टेज ड्रॉप इसके अलग अलग हो जाएँगे। किसके केस में आपको वोल्टेज ड्रॉप सबसे कम मिलने, मिलने वाले हैं, इसके केस में मैक्सिमम मिलेंगे। यहाँ पर मैक्सिमम वोल्टेज ड्रॉप आपको, आपको मिलने वाला है, बाकी सब चीजें अगर सेम कर दें तो, क्योंकि यहाँ पर सबसे कम रहेगा लेकिन यहाँ पर तक बढ़ते बढ़ते सबसे ज्यादा हो चुका होगा। उसके मुकाबले बाकी सब चीजें सिमिलर रखें तो इसमें यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप कम होगा, यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप कम होगा। मतलब यहाँ पर जितना अवेलेबल वोल्टेज है that voltage भी मोर, ज्यादा आपको वोल्टेज मिलेगा, क्योंकि उतने के कंपैरिजन में डिस्टेंस आधा रह गया अगर उतने वोल्टेज आपने फीड कर रखा है तो। इस, इसमें इस वोल्टेज ड्रॉप सबसे कम मिलेगा क्योंकि दो पॉइंट से फीड कर रहे हैं। Distributors fed at one end, both ends और सेंटर। और चौथा है रिंग मेन। रिंग मेन वाली चीज आपको आपने देखी थी। रिंग मेन क्या हो गया, कहीं भी फीड कर रहे हैं, कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर है, वो ये दोनों एंड भी जोड़ रखे हैं। इसको आप ऐसे बना लीजिए या ऐसे बना लीजिए, कैसे बना लीजिए, जैसे बनाना चाहे वैसे बना सकते हैं। Type of loading, concentrated loading, uniformly distributed loading, और दोनों का combination, uniform UDL plus concentrated. अब देखिए मैं पहले आपको ये वाली चीज बता दूँ कि हम इसमें करने वाले क्या हैं। देखिए बड़ा छोटा सा काम है। ये जो रोड मैप है, रोड मैप अगर आप समझ लें पूरा तो एकदम क्लियर हो जाएगा कि हम किस किस तरह से बढ़ने वाले हैं। देखो हमें बेसिकली छह अलग-अलग केसेस लेने हैं, छह अलग-अलग केसेस।
Category number one, distributor fed at one end. Category number two क्या होगी? Distributor fed at both ends. तो कैटेगरी नंबर थ्री क्या होगी? रिंग मेन कर देते हैं, ring main, ring main, third वाले is ring main. Centre वाला अगर आप देखें तो that is a special case of fed at one end. इस तरह से, मतलब वो थोड़ा एक इसी का एक स्पेशल केस है। आप इसको ऐसे मान सकते हैं कि दो अलग-अलग distributors fed at one end है, उनको बीच में आपने लाके जोड़ दिया, जहां से फीड किया जा रहा था उन, उनके दोनों पॉइंट लाके जोड़ दिया, इस लाइक that. अब इसमें एक केस आप देखेंगे कॉन्सेंट्रेटेड लोडिंग वाला, दूसरा देखेंगे यूडीएल वाला। इसमें बोथ एंड्स है, इसमें नंबर वन कॉन्सेंट्रेटेड और नंबर टू यूडीएल। कॉन्सेंट्रेटेड में both ends at equal voltages, both ends at unequal voltages. उस तरह से इसमें भी दो केसेस हैं, सेम दोनों केसेस, इक्वल अनइक्वल, और रिंग मेन तो रिंग मेन है, बोलो। तो इतने सेक्शंस हमको बेसिकली करने हैं, एक दो तीन चार पांच छह, ये छह सेक्शंस हमको देखने हैं। अगर पहले दोनों आपको समझ में आ गए तो बाकी चारों चारों बहुत आसानी से समझ में आ जाएंगे। अगर पहले दोनों क्लियर नहीं हो पाए तो बाकी में प्रॉब्लम पड़ जाएगी। पहले में बाय the way, पहले में कॉन्सेंट्रेटेड वाला आप ऑलरेडी क्लियर कर चुके हैं, ऑलरेडी क्लियर हो गया ये चीज। इसी चीज को अगर फॉर्मुलेशन की तरह से अगर देखा जाए, कैसे देखा जाएगा वो, वो चीज देखो। फॉर्मुलेशन की तरह से देखेंगे तो क्या होगा, I one, I two, I three, I four. यहां पर जो वोल्टेज है that voltage is V, और यहां से तक का distance that is D one, D two, D three, D four. D बोला हुआ कुछ और बोला हुआ है, R one, R one, R two, R three, R four, R one बोला हुआ, बात वही है। This is R one, R two, R three, R four. It's quite clear. यहां पे करंट कितनी जा रही है, यहां पे, यहां पे और यहां पे सारे I one plus, ठीक। ये है पॉइंट ए, ये है पॉइंट बी, ये है पॉइंट सी, ये पॉइंट डी, ये पॉइंट ई। पॉइंट ए पर V A is equal to V volts.
VB is equal to V, मतलब VC का जाए, VC, VC is equal to VA minus this drop. ये ड्रॉप कितना है? ये रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस दी, डिस्टेंस के बजाय ये रेजिस्टेंस दी हुई है, इसकी, इसकी रेजिस्टेंस R1 है, इसकी रेजिस्टेंस R2 है, इसकी R3 है, इसकी R4। Correct. So VA minus R1 into ये R1 में बाय the way ये चीज क्लियर रखनी पड़ेगी कि आपको क्वेश्चन में दे रखा होगा कि जो रेजिस्टेंस दे रखी है वो सिंगल एक तार की है या दोनों तारों की है। नॉर्मली दोनों तारों को दे रखी होगी, तो इन that case 2 से मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको दे रखी है सिंगल कंडक्टर की रेजिस्टेंस अगर आपको दे रखी है तो 2 से मल्टीप्लाई कर दिएगा दोनों तारों को। डीसी डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रहे हैं हम, एसी की नहीं। तो R one into I one plus I two plus I three plus I four. V D is equal to, V D is equal to V D, ये डी है, वी डी, वी डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? V A minus V C minus V C minus R two, इसी तरह से V E is equal to V D minus R three into I three plus I four, और V B is equal to V E minus R three into I four. बस यही वाला फॉर्मुलेशन है जो यहाँ पे लिखा हुआ है, वही चीज मान लीजिए। सिंपल सा खाली मल्टीप्लिकेशन और कुछ नहीं। अब यूडीएल का देखिए, यूडीएल क्या है? वोल्टेज यहाँ पर कोने में है वी ए ऑफ कोर्स, ये है ए, ये है बी, यहाँ से यहाँ तक की length is L, load is I ampere per metre और उसकी resistance is R ohms per metre. ठीक है, आई एम्पियर पर मीटर का यहाँ पर लोड लगा रखा है। अगर load I ampere per metre है और इसकी लेंथ एल मीटर्स है तो टोटल लोड कितना हो जाएगा? I into L, I ampere per metre. ये जो यहाँ से यहाँ तक आपने लोड लगा रखा है 1 एम्पियर पर मीटर, एक मीटर एक एम्पियर करंट ले रहा है और ये 100 मीटर का है, टोटल करंट कितनी हो जाएगी? 100 एम्पियर।
तो यहाँ से जो करंट भेजी आ रही है, करंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? आई इंटू एल, ठीक है, I L amperes, इतनी करंट यहाँ से भेजी जा रही है, ठीक है। और इस पूरे की जो टोटल रेजिस्टेंस है that is R into L, will take care of that later. तो अब इसमें ये देखिए, इसमें कोई एक पर्टिकुलर पॉइंट लीजिए, पॉइंट सी, और यहाँ पर इतना सेक्शन ले लीजिए डी एक्स, और सी की दूरी यहाँ से यहाँ तक की this is x. अब ये बताइए सेक्शन एसी के अंदर कितनी करंट जा रही है? I ampere per metre, X metres कितनी हो जाएगी? एक्स आई, ठीक है। तो इसके अंदर जितनी करंट निकल गई, current in section AC, current in AC is equal to I X amperes, current in section dx कितना होगा? यहाँ से टोटल करंट भेजी गई थी I L, इसमें से कितनी करंट यहाँ पर निकल गई? आई एक्स। तो यहाँ पर, यहाँ से आगे कितनी जा रही है? I L minus I X, that's correct. This equal to I L minus I X amperes, which is equal to I into L minus X amperes. इतनी करंट इस सेक्शन के अंदर जा रही है डीएक्स के अंदर, ठीक है। ये जो सेक्शन है इसकी लेंथ डीएक्स है और रेजिस्टेंस पूरे की आर ओम्स पर मीटर है, तो इसकी रेजिस्टेंस कितनी हो जाएगी? इसकी रेजिस्टेंस की value R into dx, R into dx. इस सेक्शन की जो लेंथ है that is dx metres, और इस पूरे की जो रेजिस्टेंस है that is R ohms per metre. So current in section dx is this, resistance of dx is equal to R dx ohms, इतना हो गया। तो इसका मतलब क्या है कि इसके इस सेक्शन के अंदर जो वोल्टेज ड्रॉप आ रहा है, वोल्टेज ड्रॉप की वैल्यू कितनी हो जाएगी? Current into resistance, current into resistance ही तो हो गया। तो total voltage drop, voltage drop in dx is equal to I into L minus X into R into dx volts. ये है इस सेक्शन के अंदर। इस सेक्शन को अगर आप यहाँ से यहाँ तक लंबा कर दीजिए, यहाँ से यहाँ तक का, तो voltage drop in section AC कितना हो गया? वीडी इन एसी कितना हो जाएगा?
आपने ये बहुत ही छोटा सा सेक्शन यहाँ पे लिया है, उस सेक्शन की रेजिस्टेंस आपने निकाली, करंट निकाली, ठीक है। देखो क्या करा है, पहले ये वाली चीज याद करो। पहले आपने इसके अंदर निकाला कि इसके अंदर करंट कितनी है और उसकी रेजिस्टेंस कितनी है, ये निकाली, दोनों को अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको ये मिल जाएगा कि इसके अंदर वोल्टेज ड्रॉप कितना हो रहा है। अब आपको वोल्टेज ड्रॉप जो निकालना है वो इसका नहीं निकालना है, आपको निकालना है ए से लेकर के सी तक का। ये डीएक्स की जो लेंथ है, मतलब ये डीएक्स के बजाय आप, आपको यहां से लेकर के यहां तक की कितना ड्रॉप हुआ है वो आपको निकालना है। तो क्या करेंगे, integration from dx 0 to which gives you the value of, integrate करते हैं, so this is equal to VAC, voltage drop this equal to I R L X minus I R X square upon 2। ये हो गया वोल्टेज ड्रॉप यहां तक का। वोल्टेज ड्रॉप की वैल्यू बेसिकली ये वाली चीज निकल के आ गई, I R L X minus I R X square by two. क्या मेरे को ये बता सकते हो कि पॉइंट बी पर वी ए बी कितना होगा? V A B, V A C निकल गया, सी जब बी पर पहुंच जाएगा तो एक्स कहां तक पहुंच जाएगा? तो फिर जब सी जब बी पर पहुंच जाएगा तो एक्स की वैल्यू एल तक, एल के बराबर हो जाएगी। तो वी ए बी क्या हो गया, एक्स की जगह एल रख दीजिए, so this is I R L square minus I R L square by two बराबर कितना हो गया, I R L square by two. ये आ गया, ठीक जी होगी। इसमें करंट लोडिंग डायग्राम बना सकते हैं। करंट लोडिंग डायग्राम देखो क्या होता है इसका। अगर आप करंट लोडिंग डायग्राम बनाएंगे, ये रही एक्सेस, सेक्शन ए सी, ये रहा ए, ये रहा सी, ये रहा डी, ये रहा ई और ये रहा बी। ए सी में करंट कितनी जा रही है, I one plus I two plus I three plus I four, ठीक, मैक्सिमम ये रही। सेक्शन सी डी में और डी ई में इतना और ई बी में, ये करंट लोडिंग डायग्राम हो गया। ऐसे अगर इसका करंट लोडिंग डायग्राम अगर आप बनाते हैं तो आपको क्या मिलेगा, करंट लोडिंग डायग्राम इसका कैसा बनेगा? यहां पर करंट कितनी जा रही है इस, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर, I L तो यहां पर दी जा रही है इसके अंदर, यहां से यहां तक में पूरी करंट एग्जॉस्ट हो गई इस पर्टिकुलर पॉइंट पर, लास्ट पॉइंट पर। देखो ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड है ना, इसलिए ये वाली चीज समझ में आनी चाहिए। ये हो गया where this is I L, वहां पर हो गया जीरो, रैंप हो गया। इसके लिए यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड है, इसलिए बेसिकली ये हो गया current loading diagram. Current लोडिंग डायग्राम। और यही अगर आपको इसमें यह बनाना पड़े voltage drop diagram, voltage drop, voltage drop diagram, तो अब ये बताइए सबसे कम वोल्टेज ड्रॉप कहां पर होगा? एग्जैक्टली, और यहां पर वोल्टेज ड्रॉप कितना हो रहा है? जीरो, करेक्ट। और यहां पर लास्ट में वोल्टेज ड्रॉप कितना हो रहा है? मैक्सिमम, और उसकी वैल्यू कितनी है? I R L square by two. और उसके बीच में जो वोल्टेज ड्रॉप जो भी पूरा होने वाला है, क्या वो लीनियर है? बीच में जितना वोल्टेज ड्रॉप होने वाला है किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर अगर आप देखते हैं, सी पॉइंट पर वोल्टेज ड्रॉप कितना होने वाला है? सी पॉइंट तक, सी पॉइंट तक कितना होने वाला है? I R L X minus I R square by two, ये वाली चीज। तो इसका मतलब क्या है कि this is quadratic equation, X square by two है। तो इस जो वोल्टेज ड्रॉप डायग्राम होगा that is something like this in quadratic, this quadratic, जिसमें यहां से यहां तक की जो वैल्यू है this is I R L square by two. Curve और वैसा होना चाहिए था, ये ऐसा, ये आई आर, ये voltage drop diagram. Current loading diagram और वोल्टेज ड्रॉप डायग्राम आप लोगों को बनाने की जरा सी प्रैक्टिस होनी चाहिए, तो आप किसी भी कंडीशन का बना सकते हैं, ठीक।